नमस्कार दोस्तों, शॉर्ट अपडेट। तो देखो फ्रेंड्स, आज यहाँ पर थोड़ा एनालिसिस किया है बिटकॉइन के बारे में। मतलब कि यहाँ पर जो नेगेटिव जो न्यूज़ है वही प्रॉब्लम क्रिएट कर रही है, इसलिए मार्केट में अभी देखो बहुत मार्केट स्लो चल रहा है। बट आप रियल में रिस्क लेना चाहते हो तो अब टाइम आ चुका है कि यहाँ से मार्केट बाउंस बैक ले सकता है। तो देखो थोड़े ऐसे पॉइंट है कि मार्केट यहाँ से बाउंस बैक ले, 99% परसेंटेज अब बाउंस बैक लेना चाहिए। तो आज मैं वो पॉइंट दिखाता हूँ कि मार्केट यहाँ से क्यों बाउंस बैक लेगा। तो देखो थोड़ा सा हम पुराना हिस्ट्री चेक करते हैं कि मार्केट ने बार बार, जैसे कि अभी जो बिटकॉइन का प्राइस चल रहा है thirty eight thousand five hundred twenty six dollar, तो थोड़ा सा यहाँ पर हिस्ट्री चेक करते हैं। तो देखो मार्केट जब पहली बार गिरा था, गई अप्रैल के बाद गिरा था और ये पैटर्न में फंस गया था। तो यहाँ से ब्रेकआउट लेने के बाद ये जो सपोर्ट लिया था, देखो ये पॉइंट सीधा सीधा thirty eight thousand five hundred से लेके थर्टी नाइन थाउजेंड वाला सपोर्ट लेके मार्केट ऊपर चला था। तो फ्रेंड्स वहाँ से पहली बार ये सपोर्ट लिया, दूसरी बार थोड़ा बहुत नीचे है तो वही सपोर्ट उससे वापस से मिला, तो अगेन वो चला गया अपने नए ऑल टाइम हाई तक। तो दो बार ऑलरेडी ये सपोर्ट ले चुका है। उसके बाद देखो फ्रेंड्स यहाँ पर मैं मार्केट के बारे में बातचीत करूँ तो इस बार जो रैली आई थी sixty nine thousand twenty dollar से जब मार्केट गिरा था तो वापस से वही सपोर्ट लेके मार्केट ऊपर जाने की कोशिश की, वापस नीचे आया, वापस ऊपर जाने की कोशिश की, वापस नीचे आया, वापस यहाँ से सपोर्ट मिली, ऊपर जाने की कोशिश की, बट अभी देखा जाए तो पैटर्न में फंस गया। तो देखो बार बार ऐसा देखा जाए तो एक दो तीन चार पाँच और छः बार मार्केट को यहाँ से बाउंस बैक मिला है। तो इस बार भी मैं उम्मीद कर रहा हूँ मार्केट को यहाँ से बाउंस बैक मिले और इस बार बड़े लेवल पर बाउंस बैक मिले। जैसे कि यहाँ पर बोले तो सीधा सा ये ब्रेकआउट, अगेन यहाँ पर मैं बातचीत करूँ तो ये रिटेस्ट करके अगेन मार्केट ट्राई करे। तो देखो हम ध्यान से देखें तो सही में वही होना चाहिए, क्योंकि एक सपोर्ट भी अच्छी खासी बन चुकी है। इसके पहले देखो सबसे पहले ये सपोर्ट बनी थी अच्छी खासी, इसलिए यहाँ पर बार बार इसे सपोर्ट मिल रही है। फिर इस बार बोले तो वही सपोर्ट सेम यहाँ पर इसके ऊपर थोड़ा सा बन रहा है, ये सपोर्ट बन रहा है। तो देखो फ्रेंड्स यहाँ से एक्चुअल में बिटकॉइन को बाउंस बैक मिलना चाहिए। अब यहाँ पर हम थोड़ा सा चार घंटे का चार्ट देखें तो अभी पैटर्न क्या बन रहा है, तो देखो ये पैटर्न हमने डिजाइन किया हुआ है, जैसे कि अभी बुल फ्लैग बन रहा है, जैसे कि अभी यहाँ पर टाइम भी उतना सारा नहीं लगेगा इसे ब्रेकआउट लेने के लिए। ये है ट्रेंड लाइन, ये है ट्रेंड लाइन। तो देखो ये पैटर्न में अभी प्राइस फंस चुका है। देखो बुल फ्लैग का मतलब ये होता है कि 99% मार्केट ऊपर ही ब्रेकआउट करता है। जब भी ऐसा पैटर्न बनता है तो मार्केट 99% ये एरिया से ब्रेकआउट होता है और बहुत बड़ा जंप हमें देखने को मिलता है। तो देखो फ्रेंड्स इस बार जो ब्रेकआउट होगा तो सीधा सीधा आपको टारगेट थोड़ा लॉन्ग टर्म में देखते हुए 48,000 से लेके 52,000 यूएस डॉलर तक, क्योंकि काफ़ी टाइम से हम ये पैटर्न में फंसे हुए। ये तो मार्केट की नेगेटिविटी है, मार्केट में थोड़ा बहुत नेगेटिव अपडेट चल रहा है, जैसे कि टैक्स रिलेटेड इंडिया का टैक्स ज़्यादा प्रॉब्लम कर रहा है, यूक्रेन एंड रशिया का यहाँ पर जो वॉर चल रहा है वो थोड़ा सा प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है। बाकी मार्केट अभी तक कब तक अच्छा खासा बाउंस बैक ले चुका होता। तो ध्यान से देखो फ्रेंड्स, अब बाय करने का टाइम आ चुका है। और लास्ट में मैं यहाँ पर आज डिस्क्लेमर देता हूँ कि Cryptocurrency जो मार्केट है थोड़ा वोलेटाइल है, तो बाय करने से पहले अपना जो थोड़ा बहुत एनालिसिस करे Cryptocurrency का, फिर यहाँ पर बाय करे, क्योंकि ये रिस्की मार्केट है। अब देखो फ्रेंड्स यहाँ पर मैं बातचीत करूँ तो इसमें ब्रेकआउट होने के लिए कितना टाइम लग सकता है।
तो देखो फ्रेंड्स, इस वीक में हमें पता चल जाएगा ज़्यादा से ज़्यादा 48 आवर्स, जैसे कि अभी ये वीडियो चल रहा है 48 आवर्स में आप, आपको पता चल रहा है कि मार्केट को किस तरफ जा रहा है। मैं श्योर हूँ मार्केट यहाँ से ऊपर ही जाना चाहिए। एक परसेंट मेरा ऐसा है कि मार्केट नीचे ब्रेकडाउन कर जाए, वो कोई ऐसी बड़ी नेगेटिव न्यूज़ आए तब। बाकी मार्केट ये ट्रेंड लाइन को कहीं ना कहीं इस तरीके से यहाँ से एक दो बार करके ब्रेकआउट तो मिलना चाहिए। चार घंटे का कैंडल है, थोड़ा टाइम लगेगा, और इस बार इसको ब्रेक करके रीटेस्ट करें और अगेन ए ट्राई हम देख सकते हैं forty eight thousand US dollar से ऊपर ऊपर बिटकॉइन नेक्स्ट टारगेट देखना चाहिए।
फिर यहाँ पर हम
बातचीत करें, यहाँ पर Wazirx का एक अनाउंसमेंट आया है कि जैसे कि आप देखा जाए तो निश्चल शेट्टी जी और उसके को फाउंडर दोनों दुबई चले गए हैं। अब यहाँ पर इंडिया के लिए एक यहाँ पर जो चीफ है, चीफ ऑफिसर को उसने चूज़ किया है, अनाउंसमेंट किया है, उसका नेम है सुमन गुप्ता जी। देखो इसका फोटो भी है यहाँ पर। ये अब यहाँ पर Wazirx का जो स्टाफ है उसके चीफ है, तो अच्छा खासा काम करेंगे। Wazirx के फाउंडर ने ये कहा है कि Wazirx को ग्रोथ कराने के लिए ये जो चीफ है अच्छा खासा काम करेंगे और ये नए चीफ है, इसने अनाउंसमेंट कर दिया है। और ये चीफ पहले जो राजोर पे का गेटवे था, राजोर पे अपने गेटवे का नेम सुना होगा, तो वहाँ पर भी वो चीफ थे। तो अभी देखो तो वो सपोर्ट भी कर सकते हैं यहाँ पर हमें डिपॉजिट कराने के लिए, क्योंकि पहले राजोर पे यहाँ पर जो पेमेंट गेटवे Wazirx से डिपॉजिट करते थे, तो वहाँ पर के चीफ है, अब यहाँ पर Wazirx के चीफ हो चुके हैं। तो एक बहुत बड़ी बात है कि यहाँ पर नए यहाँ पर चीफ आ, आ चुके हैं, इसने अनाउंसमेंट किया है गुप्ता जी। तो देखो फ्रेंड्स, मोटे तौर पर देखा जाए तो अभी इंडिया में प्रॉब्लम है टैक्स का और टीडीएस भी आने वाला है, वही प्रॉब्लम है। बाकी मार्केट अभी तक अच्छा खासा चल गया होता तो भी मैंने थोड़ा एनालिसिस किया है, शॉर्ट टर्म के लिए एक प्रॉफिट बन सकता है। मार्केट ऑलरेडी डिप में है, मार्केट कभी सीधे लेवल पर नहीं गिरता है, बाउंस बैक लेता है। तो अगेन मैं यहाँ पर उम्मीद करता हूँ कि मार्केट यहाँ से बाउंस बैक ले। आपका क्या व्यू पॉइंट है कमेंट बॉक्स में बता सकते हो, और आपके लिए कह रहा हूँ कुछ मत बेचो। Good bye.